Hello friends, welcome to my YouTube channel. जैसे कि हम लोगों ने Jharkhand b.ed entrance exam के लिए teaching aptitude के सीरीज़ को स्टार्ट किया था, आज ये क्लास नंबर 29 है। इससे पहले 28 क्लासेस हो चुकी हैं। अभी तक अगर आपने इन क्लासेस को नहीं देखा है तो ज़रूर से देख लीजिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए गए हैं, रिपीटेड भी हैं, ताकि आपका प्रैक्टिस हो जाए। आप लोग telegram group से ज्वाइन हो जाइएगा, जिसमें मैं आपको ये पीडीएफ दे दूंगी। आप यहाँ पर एक बार क्लास करते हैं और पीडीएफ को बाद में देखते हैं, एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो उससे क्या होगा कि आपका जो प्रिपरेशन है वो और भी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चंस को करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, और ये जो टॉपिक है ये शिक्षण पेशा के प्रति दृष्टिकोण है। इस टॉपिक से हम लोगों ने, हम लोग आज करेंगे क्वेश्चन को। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, शिक्षण की सबसे उत्तम विधि निम्नलिखित में से कौन है? टीचिंग की जो सबसे उत्तम विधि है निम्नलिखित में से कौन है? ऑप्शन ए भाषण, पाठ्यक्रम विधि, प्रोजेक्ट विधि और पर्यटन विधि। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, जो कि है प्रोजेक्ट विधि। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, एक अच्छे शिक्षक को शिक्षण विधियों का ज्ञान अवश्य होना चाहिए, क्योंकि एक जो गुड टीचर होता है उनको टीचिंग मेथड का क्या होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए। तो क्यों होना चाहिए, यही हम लोग को यहाँ पर बताना है। ऑप्शन ए है, इससे शिक्षण अधिक प्रभावशाली हो जाता है, जो टीचिंग है वो क्या होता है, मोर इफेक्टिव हो जाता है। इससे शिक्षण कार्य जल्दी समाप्त किया जा सकता है। ऑप्शन सी है, इसे शिक्षण कार्य आसानी से किया जा सकता है, इससे शिक्षक को आत्मविश्वास मिलता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो कि है इससे शिक्षण अधिक प्रभावशाली हो जाता है। हम, हमें क्या करना है, टीचिंग को मोर इफेक्टिव, इफेक्टिव बना करके स्टूडेंट्स के सामने क्या करना है, प्रेजेंट करना होता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, शिक्षक का प्रमुख कार्य क्या है? एक जो टीचर होते हैं उनका मेन जो फंक्शन या फिर आप कार्य बोल सकते हैं वो क्या है? ऑप्शन ए है पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन करना, छात्र अधिगम को प्रोत्साहित व निर्देशित करना, कक्षा में कड़ा अनुशासन बनाए रखना। जहाँ भी ये नेगेटिव चीज़ें मिलती है आप उसको तुरंत से काट दीजिएगा। ऑप्शन डी है प्रधानाचार्य से मधुर संबंध बनाए रखना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा छात्र अधिगम को प्रोत्साहित व निर्देशित करना होगा। ऑप्शन ए भी यहाँ पर नहीं होगा, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर है, अच्छे शिक्षण को विकसित करना चाहिए। शिक्षकों के ज्ञान पर निर्भर, निर्भरता, अभिभावकों की सहायता पर निर्भरता, अपने स्वयं के अध्ययन पर निर्भरता और पाठ्य पुस्तकों के के नाम पर निर्भरता। तो देखिए करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, जो कि अपने स्वयं के अध्ययन पर निर्भरता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कक्षा अध्यापक के लिए आप निम्न में से किस विधि का प्रयोग करेंगे? ऑप्शन ए है व्याख्यान विधि, परिचर्चा विधि, प्रश्नोत्तर विधि और श्रुतिलेख विधि। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, जो कि प्रश्नोत्तर विधि। और प्रश्नोत्तर विधि को किसने दिया था? तो ये जो है सुकरात, सुकरात ने प्रश्नोत्तर विधि को दिया था। ठीक है, याद कर लीजिएगा इसको, स्टेट मतलब उन्होंने ही जो प्रश्नोत्तर विधि के प्रतिपादक है वो कौन है? तो वो है सुकरात हैं। नेक्स्ट देखते हैं, विद्यार्थियों की रुचि को बनाए रखने के लिए शिक्षकों को क्या करना चाहिए? स्टूडेंट्स की इंटरेस्ट को कंटिन्यू रखने के लिए टीचर को क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए है श्यामपट्ट का प्रयोग, चर्चा, प्रश्न पूछना, कहानी सुनाना। तो करेक्ट आंसर होगा प्रश्न पूछना। ठीक है, आप प्रश्न पूछेंगे, बच्चे जवाब देंगे और जो नहीं भी जवाब देते हैं वो दूसरे बच्चे को देख करके सीखेंगे कि वो बच्चा जवाब दे रहा है तो मुझे भी देना चाहिए। तो इस तरह से हम लोगों को इंटरेस्ट डेवलप करना है स्टूडेंट्स में। क्वेश्चन नंबर सेवन है, शिक्षण एक प्रक्रिया की भांति सम्मिलित करता है, केवल विद्यार्थी को, विद्यार्थी एवं शिक्षक को, विद्यार्थी शिक्षक माता को और विद्यार्थी शिक्षक पाठ्यक्रम को। तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है वो किनके किनके बीच में होता है? वो एक टीचर के बीच में, स्टूडेंट के बीच में और सिलेबस उसके साथ इंक्लूड होता है। तो ये, ये तीनों चीज़ें होती है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर होगा option D. Question number eight यहाँ पर है, देखिए, निम्नलिखित किस शिक्षण विधि को आप सबसे अच्छा मानते हैं? व्याख्यान, प्रश्नोत्तर, छात्र केंद्रित और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हमें देना है। ठीक है, टीचिंग क्या होना चाहिए? छात्र केंद्रित यानी कि चाइल्ड सेंटर्ड तो होना ही चाहिए, लेकिन उससे भी अच्छा होगा प्रश्नोत्तर विधि। देखिए आप क्वेश्चन करेंगे, बच्चे जवाब देंगे, तो ऐसे में क्या होता है कि बच्चे एक दूसरे को देख करके भी उनमें इंटरेस्ट होती है। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अध्यापन व्यवसाय ही एक ऐसा व्यवसाय है जिसमें व्यक्ति सादगीपूर्ण जीवन व्यतीत करता है, आराम अधिक है, व्यक्ति आदर्शवादी बनता है। ऑप्शन डी है व्यक्ति अभिभावकों के साथ श्रेष्ठ संबंध बनाने में सक्षम होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो कि व्यक्ति सादगीपूर्ण जीवन व्यतीत करता है। Option A will be the correct answer. Question number ten है, एक श्रेष्ठ अध्यापक वही है जो एक श्रेष्ठ अध्यापक अध्यापक कौन होते हैं? विद्यार्थियों में सर्वप्रिय, अपने साथी अध्यापकों में प्रिय, प्रधानाचार्य का प्रिय है या फिर छात्रों के सर्वांगीण विकास में संलग्न होता है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। छात्रों के विकास में संलग्न रहता है, वही एक श्रेष्ठ अध्यापक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, अध्यापक प्रशिक्षण के कौन व्यवस्थित विकल्प हैं? ऑप्शन ए है सेवापूर्ण प्रशिक्षण, प्रेरण प्रशिक्षण या फिर सेवाकालीन प्रशिक्षण। ऑप्शन बी है प्रेरण प्रशिक्षण, सेवा पूर्ण प्रशिक्षण और सेवाकालीन। तो देखिए यहाँ पर हमको ऑर्डर वाइज यहाँ पर अरेंज करना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा इलेवन का ऑप्शन ए, जो कि है सेवापूर्ण प्रशिक्षण, प्रेरणा प्रशिक्षण और सेवाकालीन प्रशिक्षण हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, शिक्षण एक व्यवसाय है, टीचिंग इज ए ऑक्यूपेशन बोल रहा है। तो ये क्या है? विशिष्ट है, अति विशिष्ट है, सामान्य है या फिर कठिन है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो कि विशिष्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, अध्यापक व्यवसाय के प्रति आपका क्या दृष्टिकोण है? जो अध्यापन व्यवसाय है उसके प्रति आपका दृष्टिकोण क्या है? ऑप्शन ए है वह एक व्यवसाय मात्र है, इसको मैं अपना सौभाग्य समझता हूँ कि मैं एक अध्यापक हूँ। ऑप्शन सी है इसे मैं इसे अपनी मजबूरी मानता हूँ। आप अगर मजबूरी मानते हैं तो फिर टीचर क्यों ही बने हैं, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। मैं इसे अपनी बद बदकिस्मती होगा मानता हूँ, तो ये नहीं होगा। ऑप्शन डी भी नहीं होगा, ऑप्शन ए भी नहीं होगा, option B will be the correct answer. इसको मैं अपना सौभाग्य समझता हूँ कि मैं एक अध्यापक हूँ, इसका करेक्ट आंसर होगा। आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, एक अध्यापक के रूप में आप, एक अध्यापक के रूप में आप क्या करेंगे? ऑप्शन ए है पढ़ाने को ही अपना दायित्व समझते हैं। ऑप्शन बी है अपने विद्यार्थियों की कमियों को दूर करना अपना दायित्व समझते हैं, विद्यालय की प्रगति प्रगति पर ध्यान देंगे, या फिर ऑप्शन डी है अपनी प्रगति तक ही सीमित रहेंगे, ये नहीं होगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, जो कि अपने विद्यार्थियों की कमियों को दूर करना अपना ही दायित्व समझते हैं, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा।